गाइस फैनली न्यू पार्सल मुझे मिल चुका है मैंने मंगाया था काफी सारा नया नया प्रोजेक्ट मेकिंग के लिए समान जैसे की इलेक्रोनिक कमपोनेंट डिसी मोटर हो गेरा तो फड़ा फड़ से अन्बॉक्सिंग करके मैं दिखाता हूँ मैंने कितना सारा समान मंगाया हुआ है पैकेजिंग काफी बढ़िया करका भेजा है कमपनी वालोंने कहां से मैंने सभी समान को ओडर किया था कितने कितने रुपई प्राइस वेगरा पड़ा है सभी इस वीडियो में बताऊंगा और आप भी खरीद सकते हो इस अभी समान तो फिल इस वीडियो को complete देखना और यह देख सकते होगा, इसी इतना सारा समान है, यह पूरा पूरा समान न 4,000 रुपए का है और यही समान को अगर न मैं एमाजोन या फ्लिप कार्ड में खरीदता न तो 7-8,000 रुपए पढ़ जाता मुझे लेकिन मैंने जहां से खरीदा है, वहाँ पर मुझे बहुत सस्ता मिला आपको भी मैं बताऊंगा कहां से खरीदना है, कैसोन डिलिवरी वेगर है की नहीं, वो सब बताने वाला हूँ चलो फिर एके करके मैं आपको समान दिखाते जाऊंगा, साथ मैं प्राइस भी बताऊंगा, विरो को कंप्लीट देखना सबसे पहले सुरुवात करते हैं, इलेक्रोनिक कंपोनेंट से, तो दोस्तों यह मैंने मंगाया था, बग कनवाटर मोडियूल यह 5 एंपियर का बग कनवाटर है, इस वाले मोडियूल में दो छोटा छोटा पोटैंसोमीटर दिया है, इन दोनों को गुमा करके हम ही प्राइस में मुझे यह मिल गया, अब अगला इलेक्रोनिक कंपोनेंट दिखाता हूँ, यह मैंने कुछ मॉसफेट वेगरा मंगाया था, इसका नमबर है, आई आराब जेट, चावाली से इस वाले मॉसफेट से मैंने आपको इंडक्सन हीटर बना कर दिखाया था, जो क लोहे को अद्दम लाल होते तक गरम कर देता था, वैसे इस मॉसफेट से आप इंवाटर वेगरा भी बना सकते हो, उसमें भी यह काम आता है, यह मुझे 25 पर पिस के हिसाब से मिला है, चलो अब अगला इलेक्रोनिक कंपोनेंट दिखाता हूँ, तो दोस्तों यह मैंने कु काफी बैटरिन क्वालिटी के आप देख सकते हो, अभी बन साथ का मौसम आ चुका है, और इंवाटर वेगरा भी मैं बनाने की सोच रहा हूँ, तो उसकी बैटरी बनाने के लिए मैंने बीमेस को खरीदा हुआ है, और बीमेस के साथ साथ बैटरी को अच्छे से चार्जिं मोडियूल खरीदा है, यह मैक्रो इस भी पोर्ट के साथ है, और यह वाला नया आया हुआ है, यह जो है टाइप सी पोर्ट के अंदर है, आप देख सकते हो, इस वाले मोडियूल से आप 18650 बैटरी के लावा है, टाइप के 3.7 वोल्ट की बैटरी चार्जिंग कर सकते हो, इसमें इन बील्ड भी एमेस भी लगा हुआ है, जो कि आपके बैटरी को प्रोटेक्ट भी करेगा, इन दोनों चार्जिंग मोडियूल का प्राइस आप स्क्रिन में देख सकते हो, इतना इतने रुपे का मुझे मिला है, दोस्तो यह है 18650 बैटरी का सेल होल्डर, इसमें 3 इन सेल लग जाता है, और आप बैटरी में बिना सोल्डिंग किये हुए 12 वोल्ड का बैटरी बना सकते हो इन से, और इससे आप प्रोजेक्ट वेगरा में भी यूज कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया सेल होल्डर है, इसे मैंने 39 रुपीस का खरीदा है, अब दोस्तो मैं अफिसार अलग लग वेराइटी का है, इन पैकेट के अंदर 5 mm का लीडी है, और हर एक पैकेट में 100 पिस एलीडी लाइट है, आप देख सकते हो, मैंने अलग लग कलर का लीडी लाइट खरीदा है, यह सभी ना दिपावली के समय बहुत काम आएगा, डेकुरेशन लाइट बनाने में, इन पैकेट को मैंने 85 रुपीज का खरीदा हुआ है, अब अगला प्रोडक्ट दिखाता हूँ, दोस्तों यह RGB बटन LED लाइट है, बहुत ही पावरफुल 3 वाट का LED लाइट है, आप देख सकते हो, इसमें 3 पिन दिया है, अलग अलग लीडी लाइट को कंट्र में कनेक्ट कर दो, इसके बाद जलना लगता है, यह कुसी भी ड्राइवार की जुरुत नहीं पड़ती है, इसमें इसका प्राइस है 15 रुपए, आप कोई भी कलर का खरीच सकते हो, अब दोस्तों मैं आपको अलग लग टाइप का DC मोटर दिखाता हूँ, तो यह वाला N20 मोटर है, नया वेराइटी का है, इसका साप्ट काफी ज्यादा लंबा है, आप देख सकते हो, और इसमें मोटर भी काफी बड़ा साइच का लगा है, इसका मैगनेट ना काफी तगड़ा साइच का है, आप देख सकते हो, काफी दूर से खीच ले रहा है, लगता है इस मोट में कितना डिफ्रेंस है इसे N22 गियर मोटर कहना सहीं रहेगा काफी दा हाई स्पीट और पाउरफुल गियर मोटर है तो इससे आप रिमोट कंट्रोल कार, इलेक्ट्रिक, स्क्रूड्रेवर और भी काफी सारे प्रोजेक्ट बना सकते हो इस वाले गियर मोटर को मैंने 119 रु इसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ यह वाला मोटर यह बहुत ज़दा यूनिक है और अभी तक यह मोटर किसी यूटूबर के पास नहीं है मैंने फास्ट टाइम स्टोर में देखा तो फटाक समय इसे खरीद लिया यह देखने मैं आपको 775 DC मोटर की तरह लगेगा दोस्तों यह DC मोटर इस टेप के हैंड मिक्सर गेंडर आता है ना इसमें का यह मोटर है काफी दा पाउरफूल हाई स्पीड वाला मोटर है और यह DC मोटर है इस वज़े से यहां पर एक बिजरेक्टिफ हैर लगा है आप देख सकते हो जो की AC करेंट को DC करेंट मे के लिए में यहाँ पर प्लुड दिया तो चलो अब मैं इसे चला कर दिखाता हूं से पटी के लिए दोस्तों मैंने हाथ में गलब्स भी लगा दिया और मोटर के साफ़ ताकि आपको मोटर के स्पीड कर पता लग सके यह मैने एक्स्टेंशन बोर्ट के साथ प्लुक्नेक् का मोटर है तो हाथ वेगर भी एक काड़ सकता है दोस्तों यह मोटर 775 DC मोटर से बस थोड़ा सही बड़ा साइच का है लगभग 2-3 cm ज्यादा बड़ा होगा और इसका मोटर का साफ टच भी न 5 mm का है जो कि 775 मोटर का जितना ही है तो अब जो भी 775 DC मोटर के साथ कनेक्ट कर के चलाते हो नो सब इस मोटर के साथ लगा करके इसका इस कर सकते हो दोस्तों इस वाले मोटर का प्राइस सुनकर आप चौक जाओगे क्योंकि इस मोटर का प्राइस है उनली 3.500 रुपे दोस्तों अभी तक वीडियो में आपने जो भी समान देखा हो सब नहीं खरीदते हो तो चलेगा लेकिन इस वाले मोटर को जरूर से खरीद लेना क्योंकि इस मोटर ना आपको फ्लिप कार्ड में मिलेगा ना इमाजॉन में ना मेकर बजार में किसी भी वेबसाइड में नहीं मिलेगा दोस्तो इस वाले मोटर और बाकी के समान को मैंने कहां से खरीदा है चलो मैं आपको बताता हूँ अभी तक आपने जितना भी समान देखा इन सभी को मैंने एक वार्टसप इस्टोर से ओडर किया था इस्टोर का नाम है सर्वमाट इस इस्टोर में आपको इलेक्ट्रोनिक कंपोनेंट डिसी मोटर और प्रोजेक्ट से रिलेटेड आपको काफी सारा समान मिल जागा बहु तो उन सभी का डिलिवरी चार्जेस काफी ज़्यादा हो जाएगा मिला करके तो उतने पैसे में तो आप सर्वमाट से और भी काफी सारा समान ओडर कर सकते हो क्योंकि सर्वमाट में सारा का सारा समान एक ही जगा से आता है तो के वार्ट लेक बार ही आपको डिलिवरी चार जाएगा कोई भी फ्रॉड वगेरा नहीं होगा और दोस्तों मैं आपको बता दू कैस ओन डिलिवरी अवेलेबल नहीं है पहले आपको ओनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा उसके बाद आपके घर में समान डिलिवरी हो जाएगा और दोस्तों वाटसप इस्टोर का लिंक मैं कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो एक बार जरू से चेक कर लो प्रैस वेगेरा आपको बहुत ही कम मिलेगा तो जल्दी से आप भी समान ओर कर लेना कैसे समान ओर करना है वी वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता दूंग चलो आप बाकी का जो समान कर सकते हो बारिक बारिक काम कर सकते हो एंड इसका ब्लेड ना बहार निकल जाता है इस टैप से और इसके साथ फाइब पीस एस्टा ब्लेड भी मिल जाता है जो की काफी सही चीज़ है यह कटर काफी दा काम आएगा प्रोजेक्ट बनाने में इसका प्रैस मुझे पड़ा ह 109 रुपाई दोस्तों ये वाला मैंने ट्रिकल टेप भी खरीदा है 10-10 रुपाई का मिर रहा था तो मैंने दोपिस खरीद लिया इसी टाइप से दोस्तों ये वाला थोड़ा यूनिक टाइप का डबल साइडेड टेप है आप देख सकते हो जो हम लोग आमतोर पर डबल साइडेड टेप यूजज करते हैं वो फोम वाला होता है लेकिन ये वाला टेप ना काफी दा यूनिक है आप देख सकते हो एदधम पतला सा डबल साइडेड टेप है और ये टेप काफी मजबूत है आप एक बार चिपका दोगे तो असानी से नई खुलने वाला जो फॉम वाला टेप होता है वो असानी से 2-3 मिनाट में खुल जाता है लेकिन यह टेप काफी बैतरीन तरीके से चिप का रहा है इसको मैंने 119 रुपय का खरीदा है नेस्ट प्रोडक्ट में दोस्तों यह मैंने ऐलुमुनियम फ्लक्स खरीदा है ऐलुम बनाने में बहुत कामाता है मैंने काफी उटूबरों को इसको इसको करते देखा था तो मुझे भी लगा इसको खरीदना चाहिए इसका प्राइस है सिर्फ 45 रुपय है दोस्तों लकड़ी PVC पाइप PVC सीट और प्लास्टिक की कोई भी चीच कट करने के लिए मैंने सौब ले का खरीदा है दोस्तों यह सिलिकोन पेस्ट यह से हम ग्लू की तरह यूज कर सकते हैं साथ में थर्मल पेस्ट की तरह भी यह काम आता है जो इलीडी लाइट का डियो भी प्लेट होता है और ही जो है निस से काफी अच्छे से ट्रांसफर होता है इसका प्राइस है 179 रुप का ट्रांसफर्मा कनेक्ट करना है इसके बाद आप इससे 200 वार्ट तक का लोड चला सकते हो और इस इन्वाटर कीट को मैंने सर्वमार्ट से सिर्फ दो सो उन्तीस रुपए का खरीदा है और यही सेम इन्वाटर कीट एमाजोन में 413 रुपए का मिल रहा है बहुत महेंगा मिलता है इमाजोन में दोस्तों यह रहा दूसरा इन्वाटर कीट इसमें आपको कोई सभी अलग से ट्रांसफर्मा लगाने की जुरत नहीं है इसमें इन्विल्ड ट्रांसफर्मा दिया हुआ है बस आपको इन दोनों वायर में बैटरी कनेक्ट करना है और इस पाएं इसमें कोई से कनेक्शन करने की जुरत नहीं है देख सकते हो साथ में अन आप करने के लिए स्विच भी लगा है और यहां पर दो इलीडी लेट दिया है एक ओवर्लोड के लिए और बैटरी के लिए है और दोस्तों सिर्फ आपको न इस रेड और ब्लेक वायर में बैटरी ही कनेक्ट करना होगा 12 वर्ड का इसके बाद आप इसमें 208 तक का लोड चला सकते हो काफी बैटरी निवर्टर बोड है यह एमाजोन और फिलिप कार्ड में अविलेबल नहीं है इसे आप सिर्फ सर्वमार्ट के इस्टोर से ही खरीच सकते हो इसको मैंने सिर्फ 599 रुपय का खरीदा है इसे मैं आपको जल्दी इन्वर्टर विगरा बना कर दिखाऊंगा जो की बरसात में बहुत काम आएगा यह रहा तीनों इन्वर्टर किट इसमें से आपको जो भी पसंद आए उसे आप खरीच सकते हो बहुत ही चीप प्रैस में आपको सर्वमार्ट में मिल तो आप भी खरीद लेना और जल्दी मैं इसे आपको इन्वर्टर बना कर दिखाऊंगा तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन बैल को ओल पर जरू से सेट कर लो हाँ तो दोस्तो समान ओडर करने के लिए आपको सिंपली वीडियो की डिस्रिप आ रहा है उसको सिंपली जो प्लस के बटाइन उसमें क्लिक करके एड़ टू कार्ट करते जाओ जैसे कि मुझे यह वाला 220 वोल्ट का डिसी मोटर खरीदना है तो सिंपली मैं इसे एड़ टू कार्ट करूंगा नीचे में आ रहा है तू कार्ट उसको दबाना है और यह वाल इसके बाद दोस्तो आप कांफर्म करने के लिए प्लेस ओर कर सकते हो इसके बाद दोस्तो पूरा कार्ट हैने सेंड हो जाएगा उसके कंपणी के पास इसके बाद फोड़े देर के बाद आपको रिपलाई आजैगा और आपका एड्रेस वगरा पुछा जाएगा तो आप करने के पाद payment के लिए आपको नंबर सेंड कर दिया जाएगा जिसमें आप Google पे फोन पे या पे टीम के दौरा पेमेंट कर सकते हो इसके पाद जो है आपका समान 24 गंटे और 40 गंटे के अंदर जो है